Hello guys, welcome back to another vlog with whole new energy and whole new video. तो गाइस कैप्शन तो आप लोगों ने पढ़ ही लिया होगा। तो गाइस आज हम करने वाले हैं एक Detailed Review जिससे आप लोगों को हर एक वो चीज़ की नॉलेज मिलेगी, जैसे कि हमारी बाइक की क्या कंडीशंस रहती है, कितने में पड़ती है, क्या स्पेसिफिकेशंस रहती है और क्या चेंज हो चुके हैं गाइस जो पुरानी आरसी थी उससे। क्योंकि गाइस जो हमारी RC390 है अब एक पूरी सुपर बाइक वाली फीलिंग रखती है। बाइक सिंगल सिलेंडर में सबसे पावरफुल बाइक मानी जाती है RC390। अगर मैं अब ऑप्शंस की बात करूँ या फीचर्स की बात करूँ तो बहुत ज़्यादा फीचर्स बढ़ा दिए गए हैं गाइस। पर सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा इस बाइक के अपीयरेंस की। बाइक बहुत ज़्यादा बिगर लगती है। तो गाइज़ उसके बाद आ जाते हैं हम सबसे पहले फ्रंट लुक पे अगर बात करें तो गाइज़ काफ़ी अच्छा विंडशील्ड दे दिया गया है गाइज़ और एरोडायनेमिक्स का काफ़ी अच्छा ख्याल रखा गया है, काफ़ी अच्छा हवा को काटता है। उसी तरह गाइज़ RC200 की तरह इसमें शीशे दे दिए गए हैं, सेम मिरर्स हैं और बहुत ही अच्छी विजिबिलिटी है उनकी। और जो गाइज़ आपकी इसमें लाइट रहेगी गाइज़ वो इसमें एलईडी रहेगी। जो हमारी पुरानी आरसी थी गाइज़ उसमें आपको दे दी जाती थी प्रोजेक्टर। और इसमें गाइज़ जो जो आपके पुरानी आरसी जो चेंज किया गया है वो आपकी पुरानी आरसी में जो गाइज़ यहाँ पे रहते थे इंडिकेटर्स, बट जो इसमें इंडिकेटर्स हैं डीआरएल्स है वो यहाँ पे नीचे दे दिए गए हैं और गाइज़ काफ़ी अच्छी लुक आती है गाइज़ इनकी। क्योंकि अगर किसी ने मिरर्स को उतारना भी होता है तो वो पहले इंडिकेटर्स भी उतर जाते थे, बट अब इंडिकेटर्स आपके इसमें ही रहने वाले हैं। अगर कोई उतारना भी चाहता है, वैसे तो मैं इंसिस्ट नहीं करता कि आप मिरर्स को उतारो क्योंकि काफ़ी अच्छी विजिबिलिटी है गाइज़ मिरर्स की और काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है आपको इनसे। उसके बाद अगर हम सस्पेंशन की बात करें गाइस तो इसमें डब्ल्यूपी का सस्पेंशन रहता है। जो उस हमारी डिस्प्ले देखी जाए तो वो भी काफ़ी बड़ी कर दी गई है इसमें। और जो हमारे एलॉयज एलॉय है गाइस उसका स्टाइल भी चेंज है और टायर इसमें मेटजिलरी देती है। और जो इसमें प्रोफाइल टायर प्रोफाइल रहती है गाइस 110 70 और 17 रहता है और काफ़ी अच्छा टायर है गाइस। उसके बाद अगर गाइस हम बात करें तो थोड़ा आगे चलते हैं तो यहाँ पे आके हमारे पास पूरी अब टीएफटी डिस्प्ले आ जाती है। मैं चाबी ऑन करता हूँ यहाँ से। सबसे पहले हमको देखने को मिलता है गाइस रेडी टू रेस और उसके बाद गाइस देख सकते हैं आप क्या अच्छी टीएफटी डिस्प्ले देखने को मिलती है। उसके बाद अगर हम यहाँ से इग्निशन ऑन कर दें गाइस तो ये सब कुछ डिस्प्ले रहती है गाइस, साइड स्टैंड रहता है जैसे कि आपको देखने को मिल रहा होगा अभी, और काफ़ी अच्छी काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव है गाइस। गाइस इसमें जो चेंज किया गया है काफ़ी मस्त चेंज लगा मेरे को, ये बहुत अच्छा चेंज लगा। उसके बाद गाइस हम सीधा आ जाएंगे गाइस इसकी फीचर्स पे। और आवाज़ की मैं बात करूँ तो गाइस आवाज़ इसकी आपको मैं बाद में सुनाऊंगा स्टार्ट करके। अभी हम सीधा इसकी फीचर्स पे आ जाते हैं। देख सकते हैं आप यहाँ पे पहले एडजस्टेबल लीवर्स हैं तो ये तो पहले भी होते थे, बट साथ ही साथ अब इसमें इतनी ज़्यादा फीचर्स आ गई हैं साइज यहाँ आप देख सकते हैं। जैसे कि आपके ड्यूक ड्यूक 390 में देखने को मिलता था, अब RC390 में भी आपको ऐसे ही देखने को मिलता है पूरा सिस्टम यहाँ पे, और जो कि काफ़ी अच्छा लगता है देखने में गाइस, क्योंकि RC390 पहले RC200 मतलब बिल्कुल नॉर्मल सा हो चुका था, पर जो इसकी गाइस इसकी एक लुक आती है, बहुत अच्छी लुक आती है गाइस इसकी। और सच बोलूँ तो बहुत ही जैसे मर्जी कंडीशन हो, रात के टाइम में ब्लैक हो जाती है, आप इसको सेट भी कर सकते हो अपने हिसाब से। और मैंने ऑटोमेटिक रखा है, दिन में वाइट जैसे रहती है और रात के टाइम ब्लैक हो जाती है। तो गाइज़ कैमरे में हमेशा ये कैप्चर होती ही होती है, मतलब ऐसा नहीं होता कि दिखेगी ही नहीं। मतलब बहुत अच्छी मैं बोलूँगा, इसके लिए तो मैं टेन आउट ऑफ टेन दूंगा। मीटर का मैं अगर मीटर कंसोल की मैं बात करूँ तो टेन आउट ऑफ टेन दूंगा गाइज़। काफ़ी अच्छा मीटर कंसोल है और काफ़ी ज़्यादा इसमें इंफॉर्मेशन रहती है। और उसके बाद हम गाइज़ बात करते हैं इसकी फ़ीचर्स की। तो गाइज़ काफ़ी ज़्यादा फीचर्स अगर हमको देखने को मिल जाती है। सबसे पहले मैं बात करूं तो गाइज़ ब्लूटूथ, जो कि हमारी पुरानी आरसी में मिसिंग था, जो कि हम यहाँ से सेट कर सकते हैं गाइज़। आपको मैं दिखाता हूँ, यहाँ से हमारा सेट बटन आता है गाइस, और सेट बटन को जैसे ही हम क्लिक करेंगे हमारे पास यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें खुल जाती है। सबसे ऊपर हम ऑप्शन देख पाएंगे guys K T M my ride में। तो KTM my ride को जैसे हम सेट करते हैं गाइस, उसमें ऑडियो और पेयरिंग का ऑप्शन आ जाता है, जिसमें आप अपनी बाइक को ब्लूटूथ के थ्रू पेयरिंग कर सकते हैं। उसके बाद गाइस हम यहाँ से वापस बैक आ सकते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ। तो गाइज़ अगर हम पीछे यहाँ पे बात करें कि ऑप्शंस में कैसे आना, तो सेट से अगर हम दबाते हैं तो पूरा ऑप्शंस आ जाते हैं, यहाँ से हम बैक आ सकते हैं। और ऊपर नीचे अगर हमने जाना है तो गाइज़ यहाँ से जाना होता है। और गाइज़ उसके बाद अगर हम दूसरे ऑप्शन की बात करें तो हम नीचे आते हैं, ट्रिप्स एंड डाटाज वगैरह होते हैं यहाँ पे, और ट्रिप वन है, ट्रिप टू है, जनरल इन्फो है, वार्निंग है। उसके बाद गाइस फिर से बैक आके हम फिर से नीचे जाएंगे मोटरसाइकिल में गाइस। तो ये काफ़ी मेन जो ऑप्शंस रहने वाले हैं, काफ़ी ज़्यादा फीचर्स जो बढ़ा दी गई हैं गाइस। जैसे कि आपको पता है हमारी पुरानी आरसी में मैनुअल ट्रैक्शन कंट्रोल बिल्कुल आ, काम नहीं था ही नहीं उसमें। तो गाइस जो ये आर सी थ्री नाइन्टी है इसमें मैनुअल ट्रैक्शन कंट्रोल बहुत अच्छे से काम कर रहा है। मैं काफ़ी ज़्यादा हाई एंड्स पे आ, निकला कर्व्स पे, तो मैं बहुत ज़्यादा ये सेफ्टी फीलिंग देती है मेरे को, क्योंकि आर सी टू हंड्रेड पे उतना मैं मतलब उतनी कंसिस्टेंसी और उतनी पावर थी नहीं उसमें, ये तो मैं मानता हूँ, बट जिस पावर के साथ ये है उतनी कंसिस्टेंसी भी गाइस इसमें दे दी गई है पूरी। मतलब आपको कॉर्नरिंग एबीएस है, सब कुछ है, मतलब कोई ऐसी चीज़ मिस नहीं है जो नहीं होनी चाहिए। तो मतलब एक पूरी पावर पैक इसको मैं बोल पाता हूँ। जिस तरह मैंने फ्लैश रखा था अपनी आर सी टू हंड्रेड का नाम, तो गाइस अब मैं फ्लैश वो नाम इसको देना चाहूँगा, क्योंकि ये असलियत में फ्लैश की तरह है। तो मतलब इस बाइक के बारे में गाइस उसके बाद अगर हम बात आगे बात करें, जैसे ट्रैक्शन कंट्रोल इसमें दे दिया गया, उसके बाद हम दूसरी चीज़ देखें तो एबीएस दोनों चैनल डुअल चैनल एबीएस मिलता है गाइस हमारे को, जैसे कि पुरानी आरसी में भी था, बट इसमें आप स्विच भी कर सकते हो गाइस, वो भी आपको इसमें दो मोड्स दे दिए गए, मैं दिखाऊंगा आपको। उसके बाद गाइस सबसे बड़ी बात जो कि बहुत मिस थी आरसी में, बहुत ज़्यादा मिसिंग थी, केटीएम ने इस पर बहुत ज़्यादा सुधार किया गाइस। अब इन्होंने गाइस एक ऑप्शन दे दिया गया है जो कि पहले आरसी ड्यूक 390 में आता था क्विक शिफ्टर करके, बट अब आरसी 390 में गाइस क्विक शिफ्टर प्लस बना दिया गया है, जो कि बहुत अच्छी बात है। अब आप सोच रहे होंगे कि क्विक शिफ्टर प्लस क्या है गाइस, तो क्विक शिफ्टर प्लस है कि आपका क्विक शिफ्टर तो है ही, आप गियर तो आप कर ही सकते हैं, बट अब आप गाइस ऑटो ब्लीपर का जो काम था वो भी आप इसी से कर सकते हैं, वो भी आप नॉर्मली गियर डाउन भी कर सकते हैं विदाउट क्लच दबा। इतना अच्छा सेंसर है, बहुत अच्छे से सेंस करता है और बहुत अच्छे से आपका गियर अप हो जाता है और गियर डाउन भी हो जाता है। तो क्विक शिफ्टर प्लस का जो काम ये कर रहा है बहुत अच्छा काम है, और इसके लिए भी मैं टेन आउट ऑफ टेन ही दूंगा गाइस इस बाइक को। उसके बाद अगर गाइस हम बात की आगे बात करें तो इसमें एक ऑप्शन आता है, मैं आपको दिखाता हूँ।
उसके बाद जैसे कि अब मैनुअल ट्रैक्शन कंट्रोल है, अब कई लोग विलीज व मारने की बहुत शौकीन होते हैं, तो गाइज मैनुअल ट्रैक्शन कंट्रोल ऐसे ऑफ नहीं होगा, जैसे आप सेट करोगे तो ऑफ नहीं होता है। इसको आपको क्या करना रहता है, थोड़ी सी देर की प्रेस, और जैसे ही ये बोले की प्रेस के बाद रिलीज़ बटन, तो आपको छोड़ देना है। और गाइज आप देख सकते हैं आपका ऑफ हो चुका है मैनुअल ट्रैक्शन कंट्रोल। और हर बार जब भी आप बाइक ऑफ करोगे तो ये हमेशा ऑन हो जाएगा। और ये सबसे अच्छी बात है क्योंकि कई बार हम लोग भूल जाते हैं। और उसके बाद गाइज हम बात करें बाइक की और फीचर्स के बारे में, तो गाइज़ काफ़ी ज़्यादा फीचर्स हैं जो हम अगर बात करें कि नहीं आ चुकी हैं। जैसे कि आपको पता है बिगर टैंक आ चुका है गाइज़। पहले का जो टैंक था वो नाइन पॉइंट समथिंग या कुछ ऐसा था, पर अब का जो टैंक है थर्टीन पॉइंट सेवन लीटर की जो इसकी कैपेसिटी रहती है गाइज़, और काफ़ी बिगर टैंक हो गया है पुरानी से। कि एवरेज में सच बताऊँ तो आजकल हम राइड्स कर रहे हैं, जैसे कि हम हाई एंड्स पे चले होते हैं, बहुत अपनी तरफ से काफ़ी रश करते हैं गाइज़, काफ़ी एड्रेनलिन रश में चले होते हैं। तो गाइज़ उस वक्त एवरेज आ रही होती होती होगी ज़्यादा से ज़्यादा बारह तेरह चौदह, उससे ऊपर मैं नहीं मान सकता कि एवरेज आ रही है, क्योंकि मैं जैसे ही फुल करवाता हूँ तो एक छोटी सी राइड के बाद भी वापस आके गाइज़ एक या दो डंडा, एक सेल बचेगा, दो सेल बचेगा, तो मतलब गाइज़ एवरेज तो इतनी ज़्यादा अभी हम ले ही नहीं रहे हैं। तो उसके बाद अगर मैं गाइज़ फीचर और फीचर्स की बात करूँ गाइज़, तो जैसे कि आपको पता है, सभी को पता है आरसी में पहले ये टैंक जो आपकी बैटरी रहती थी आगे रहती थी, ये पीछे रहती थी, बट अब बैटरी गाइज़ पीछे है और टैंक आपका आगे है, और ये मेटेलिक में रहता है गाइज़ पूरा, और ये फाइबर में रहता है गाइज़। इसमें गाइज़ आपको बता दूं तीन कलर आते हैं। सबसे पहला रहता है फैक्ट्री रेसिंग ब्लू, उसके बाद गाइज़ ऑरेंज कलर रहता है, उसके बाद गाइज़ थर्ड नंबर पे आता है मोटो जीपी एडिशन जो आपका आया है गाइज़, उसमें सिर्फ कलर ही चेंज है। और कई लोग सोच रहे हैं शायद उसमें कुछ फीचर्स भी चेंज होंगी, तो बट उसमें कोई फीचर आपको चेंज नहीं मिलेगी, उल्टा आपको उसमें थ्री डी लोगो की जगह नॉर्मल लोगो मिलता है, क्योंकि आपको यहाँ देखने में मिलेगा थ्री डी लोगो मिलता है आपको यहाँ पे। उसके बाद अगर हम बात करें, इसमें आपकी आर सी टू हंड्रेड की तरह ही बढ़िया वैसी ही सीट दे दी गई है पीछे, और काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल कंफर्टेबल सीट्स हैं गाइज, आप देख सकते हैं। जितना मर्जी आप लॉन्ग राइड करें, जितना मर्जी दूर जाएं, आपको थकावट नहीं होती। मैं मानता हूँ शोल्डर्स में थोड़ा पेन आ सकता है, बट भाई आपका बैक बिल्कुल पेन नहीं होने वाला है, बिल्कुल सेफ्टी में है। और गाइज उसके बाद अगर हम पिछले टायर की अगर आप बात करें तो पिछले टायर का प्रोफाइल रहता है गाइज वन फिफ्टी सिक्सटी सेवनटीन, और गाइज मेटजिलर का ही टायर रहता है। तो सबसे अच्छा चेंज लगा उसकी मैं बात करूं तो गाइज वो रहने वाला है हमारा एग्जॉस्ट गाइज, क्योंकि गाइज एग्जॉस्ट अब बिना आवाज़ के तो आपको पता है अच्छा लगता ही नहीं है। तो गाइज स्टार्ट कर ही लेते हैं बाइक को, तो बाइक स्टार्ट करके दिखाता हूँ गाइज मैं आपको। तो गाइज काफ़ी ज़्यादा अच्छी साउंड लगी मुझे। हाँ मैं मानता हूँ बी एस सिक्स नॉर्म्स के हिसाब से काम साउंड थोड़ी कम हो चुकी है, पुरानी जो बाइक्स थी उनकी आर सी की साउंड थोड़ी ज़्यादा प्यारी थी, बट गाइज़ जो ये साउंड में मीठापन है गाइज़, तो ये मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि जब आप हाई एंड से गियर डाउन करते हो तो गाइज़ जो एक रिदम बनता है साउंड का वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, और मुझे ये साउंड काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी। जो गाइज़ आपकी जो लीवर की टिप रहती है गाइस, ये बिल्कुल एडजस्टेबल होती है। जैसे आपकी बाइक अगर मान लो नीचे गिर भी जाए तो पुरानी बाइक्स में क्या होता था कि अगर ये गिर गई है तो मुड़ जाती थी और बहुत अजीब सी लगती थी। बट गाइज़ ये पहले से ही इतनी ऐसे फ्लेक्सिबल है तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। उसके बाद गाइज़ इसमें सबसे बड़ा जो एक और अच्छी बात कर दी गई है, जैसे कि पावर है, उसके साथ साथ हमको क्या किया गया कि पावर के साथ साथ डबल फ़ैन कर दिया गया है। शायद आपको यहाँ से विजिबल ना हो गाइज़, यहाँ से पीछे से फ़ैन दिखा सकता हूँ मैं आपको, यहाँ से दिख रहे हैं। तो यहाँ पे डुअल फ़ैन कर दिया गया है और साथ ही साथ रेडिएटर का जो साइज़ है वो भी बड़ा हो गया है। अगर मैं बात करूँगा इस तो सबसे अच्छी बात जैसे कि आर सी टू हंड्रेड में भी वैसे ही कर दिया गया है और आर सी थ्री नाइन्टी में भी वैसे ही किया गया है गाइस। तो चस्सी को बिल्कुल दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया गया है। अगर गलती से कभी मिसनैपिंग कुछ हो ही जाती है गाइस तो आपको वो दिक्कत लेने वाली कोई बात नहीं है। अगला पार्ट अलग चेंज हो सकता है और पिछला पार्ट बिल्कुल पिछला आप अलग चेंज करवा सकते हैं, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और बहुत ही सही चीज़ लगी मेरे को ये, क्योंकि गाइज़ कभी आपका अगर गलती से एक्सीडेंट हो भी जाता है तो बहुत दिक्कत आ जाती थी, पहले पूरा पार्ट चेंज होता था, बट अब वो वाली दिक्कत भी नहीं आने वाली है। तो गाइज़ ये सब कुछ चीज़ें डिस्कस करने के बाद गाइज़ मैं कुछ ऐसी चीज़ें बताना चाहूँगा जो कि KTM ने चेंज किए हैं हमारे वेट को कम करने के लिए बाइक के, क्योंकि गाइज़ जितना इन्होंने परफॉर्मेंस में इस बार बहुत ज़्यादा ध्यान दिया है, एरोडायनामिक्स में बहुत ज़्यादा ध्यान दिया है। उसी के साथ साथ गाइज़ इन्होंने क्या किया है कि वेट थोड़ा कम करने के लिए हमारी जो डिस्क के बीच का जो सारा सिस्टम था वो सारा गायब कर दिया गया है, क्योंकि जो पुरानी डिस्क आती थी उसमें बिल्कुल बीच में या ब्लैक कलर का सिस्टम बहुत अच्छे से रहता था, डिज़ाइन जैसा रहता था, वो पूरा गायब कर दिया गया है गाइज़। और जो इसका हमारा एयर बॉक्स रहता है उसको भी फोर्टी परसेंट बिगर कर दिया गया है। और गाइज़ एक एक बहुत बड़ा चेंज और प्यारा सा चेंज भी है इसमें, जो मैं आपको नज़दीक आके दिखाता हूँ अभी गाइज़, क्योंकि इसमें जो पास लाइट जो हमारे पास होती है कि लाइट अप डाउन करने का, वो कोई बटन नहीं दिया गया है, वो ये सब कुछ यहीं से ही होता है। अगर आप उसको सबसे आगे कर दोगे तो अभी लाइट अप है, उसके बाद लाइट डाउन होती है, और अगर आपको फिर से अप करनी है तो आप ऐसे अप कर दें गाइज़, तो उसके बाद ये अप हो चुकी है, यहाँ डाउन रहती है, यहाँ पे डिपर लगता है गाइज़। काफ़ी अच्छा फंक्शन लगा मेरे को, काफ़ी क्यूट सा लगता है। और गाइज़ मैं सच बताऊं तो मेरे को इस बाइक में जो चेंजेस लगे वो मेरे को काफ़ी अच्छे लगे। कई लोगों को आगे से डिज़ाइन अच्छा नहीं लगता, बट मेरे को गाइज़ अगर मैं पर्सनली बोलूँ तो गाइज़ बाइक बिल्कुल हंड्रेड परसेंट मेरे को काफ़ी अच्छी लगी। और मैं इस बाइक को अगर नंबर देने की बात करूं तो गाइज़ नाइन आउट ऑफ टेन दूंगा, क्योंकि एक रेसिंग बाइक जैसी फीलिंग, पूरी रेसिंग बाइक है और सुपर बाइक वाली फीलिंग भी देती है आपको। बट इसमें मैं फिर से आपके अपने नी गार्ड नहीं यूज़ कर पा रहा हूँ। अगर मान लो मैं किसी बात से राइडिंग पैंट नहीं ले पा रहा हूँ तो गाइज़ नी गार्ड्स यूज़ करता हूँ मैं अभी राइनॉक्स के, तो उसमें वो काफ़ी दिक्कत दे रहे हैं गाइज़। तो अभी आप मैं आपको दिखाऊँ तो ये वैसे ही होने वाला है जैसे कि मेरी पुरानी बाइक में होने लग चुका था, यहाँ से उखड़ना शुरू हो जाता है गाइज़। वैसे अभी तो शुरुआती है बट उखड़ना शुरू हो जाता है और काफ़ी गंदा लगता है गाइज़, काफ़ी दिल पे लगता है। <laughs> और ये इनको थोड़ा सा कुछ चेंज करना चाहिए। उसके बाद गाइज़ अगर हम दूसरी बात करें मैं भी गांव गया था अपने, तो वहाँ पे कच्चा रोड पड़ता है। तो गाइज़ उसमें जिस तरह इसमें पावर काफ़ी ज़्यादा रहती है, तो मैं पहले और दूसरे से ऊपर जा ही नहीं पा रहा था। तीसरे में तो ये चल ही नहीं पा रही थी, तो दूसरे में जैसे चल रहा था या पहले में चल रहा था, तो गाइज़ हर वक्त इसके फ़ैन चले रहे और हर वक्त मतलब बहुत ज़्यादा bike गर्म हो चुकी थी, तो बहुत ज़्यादा हीटिंग इश्यूज़ आए मेरे को। तो उसके लिए तो मैं इसको ज़्यादा से ज़्यादा सिक्स या सेवन नंबर दे पाऊँगा, क्योंकि उन रोड्स के लिए वैसे ये बनी भी नहीं है, ये बनी ही गाइज़ बढ़िया अच्छे रोड्स के लिए है, तो उसी पे इसका मज़ा लेने का हर कुछ ही मज़ा है। उसके बाद गाइज़ अगर हम बात करें इसकी थर्ड दिक्कत की, तो गाइज़ वो रहने वाली है गाइज़ लाइट की प्रॉब्लम। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया और आज फिर बताऊंगा गाइज़, लाइट इतनी ज़्यादा बेकार लगी मुझे, मैं सिर्फ और सिर्फ चार नंबर देना चाहूँगा, क्योंकि गाइज़ रात के टाइम अगर गलती से आप इस bike को लेकर निकल जाते हो तो हमारे यहाँ काफ़ी ज़्यादा कर्व्स होती हैं। प्लेन में तो चलो मेरे को दिक्कत शायद नहीं आएगी, शायद मे बी प्लेन्स में दिक्कत ना हो, बट गाइज़ हमारे रोड्स में इतनी कर्व्स होती हैं तो भाई इसकी लाइट मतलब मैं बोलूँ थर्टी फोर्टी परसेंट ही रोड पे रहती है, बाकी बिल्कुल नीचे हो जाती है और आपको बिल्कुल भी हेल्प नहीं मिलने वाली है गाइस इसकी लाइट से। इसमें सेम हाइट इश्यूज़ का भी वही दिक्कत रहती है। अगर किसी को हाइट की प्रॉब्लम है, कई लोग बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं, वो एक ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम मैं नहीं मानता हूँ, बट जो अच्छे से चलाता है bike उसके दिक्कत नहीं आती। अगर फाइव का भी होगा तो वो चला लेगा। बिल्कुल न्यू राइडर हो तो गाइस थोड़ी दिक्कत आ सकती है, क्योंकि इसमें पावर बहुत ज़्यादा रहता है। तो होप सो गाइज आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर थोड़ी सी भी पसंद आई हो गाइज और थोड़ी सी भी हेल्प मिली हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कमेंट करें और इसी तरह आगे भी सपोर्ट बनाए रखें। तो you are watching Shekhar Attri Motovlogs and keep watching, keep supporting your loving channel guys. Thank you.